हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा छः हिंदी वसंत के अंतर्गत पाठ पाँच अक्षरों का महत्व। आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये है आपका हिंदी वसंत के अंतर्गत पाठ पाँच अक्षरों का महत्व। हम आपको बताएंगे बच्चों इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर और साथ ही साथ इस पाठ का सारांश भी। लेकिन उससे पहले आइए एक नज़र डालते हैं पाठ पर। आप इस पाठ को यहाँ से पढ़ सकते हैं बच्चों, और चाहे तो अपनी पाठ्य पुस्तक से, लेकिन एक बार पाठ को ज़रूर से ज़रूर पढ़ लें। इससे ये होगा कि जो यहाँ पर सारांश बताया जाएगा इस पाठ का और प्रश्नों के उत्तर बताए जाएंगे, उन्हें आप अच्छे से समझ पाएंगे। इसलिए याद रखें, एक बार पाठ को ज़रूर से ज़रूर पढ़ लें। और जैसे ही बच्चों यहाँ पर ये पाठ समाप्त होता है, आपको यहाँ पर मिलता है गुणाकर मूले, यानी कि इस पाठ का लेखक। ठीक है, तो इसलिए आप पाठ के रचयिता यानी लेखक को भी याद रखें। और इसके बाद शुरू हो जाते हैं यहाँ पर इस पाठ के प्रश्न, जिनके उत्तर हम आपको यहाँ पर इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप लगातार जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें वीडियो। और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब अवश्य कर दें, बेल आइकन भी दबा दें बच्चों। इससे ये होगा कि आने वाली प्रत्येक पार्ट की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगी। और इसी प्रकार लगातार जानते रहें अपने सारे प्रश्नों के उत्तर हमारे साथ। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए जान लेते हैं इन सारे प्रश्नों के उत्तर। आप इसी प्रकार लगातार जानते रहें अपने सारे प्रश्नों के उत्तर। अभ्यास प्रश्नोत्तर में देखते हैं बच्चों। तो बच्चों आपको एक बार फिर से याद दिला दें, आज हम पढ़ रहे हैं कक्षा छः हिंदी वसंत के अंतर्गत पाठ पाँच, ये पांचवा पाठ है आपका, अक्षरों का महत्व। और हम आपको बता रहे हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर अभ्यास प्रश्न उत्तर में। सबसे पहले आइए जान लेते हैं पाठ का सारांश। और पाठ तो आपने पढ़ ही लिया होगा बच्चों। अक्षरों का महत्व नामक निबंध में गुणाकर मूले, हमने आपको बताया था ना कि गुणाकर मूले जो है इसके लेखक हैं। तो अक्षरों का महत्व नामक निबंध में गुणाकर मूले ने अक्षरों के इतिहास के बारे में बताया है। पुस्तकें अक्षरों से ही बनती हैं। आज दुनिया में हजारों पुस्तकें रोज छप रही हैं, रोज समाचार पत्र व पत्रिकाएं छप रही हैं। आज हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि यदि मनुष्य इन अक्षरों को न जानता होता तो क्या गति होती। कोई भले ही अज्ञानतावश यह कह दे कि अक्षर अनादिकाल से हैं, ये ईश्वर प्रदत्त हैं, लेकिन अक्षरों की खोज किसी ईश्वर ने नहीं बल्कि हम मनुष्यों ने ही की है। तो क्या समझे बच्चों आप, अक्षरों की खोज किसने की है? मनुष्यों ने ही। हमारी पृथ्वी लगभग पाँच अरब साल पुरानी है। दो तीन अरब साल तक धरती पर किसी प्रकार के जीव जंतु नहीं थे।
मनुष्य ने कोई पाँच लाख साल पहले जन्म लिया और दस हजार साल पहले ही वह मनुष्य के रूप में बसने के लिए गांव में रहना शुरू किया। खेती शुरू की, पत्थरों के हथियारों से बढ़ते हुए तांबे और कांसे के औजार तक पहुंच गए। ठीक है, तो सबसे शुरू में पहले पहले क्या किया मनुष्य ने? पत्थरों के हथियार बनाए और धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते तांबे और कांसे के औजार बनने लगे। बात करते हैं आगे। प्रागैतिहासिक मानव ने सबसे पहले चित्रों के सहारे ही अपने भाव व्यक्त किए। चित्र संकेत ही भाव संकेत बने। उदाहरण के लिए सूर्य को छोटे वृत्त के चहुं ओर किरणों की द्योतक रेखाएं खींचकर दिखाया जाता है। ठीक है, अक्षरों की खोज मनुष्य ने 6000 साल पहले की। अक्षरों की खोज से एक नए युग की शुरुआत हुई। मनुष्य अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए लेखनी का सहारा लेने लगा, तभी से मानव सभ्य कहलाया। आई बात समझ में? जब से मनुष्य लिखना शुरू किया और अपने भावों की अभिव्यक्ति जो है लेखनी के सहारे करने लगा, तभी से मनुष्य या मानव सभ्य कहलाने लगा। आज हम किसी जाति के इतिहास को जानने के लिए उसके इतिहास को उठाकर देखते हैं। यदि मनुष्य अक्षरों का आविष्कार नहीं करता तो वह अपने पुरातन इतिहास को नहीं जान पाता। अक्षरों की खोज मनुष्य की सबसे बड़ी खोज है। इसके द्वारा वह अपना ज्ञान आने वाली पीढ़ियों को हस्तांतरण करता है। इसी के बाद हमारे विकास में तेजी आई। अक्षर और उसकी लिपि का मनुष्य जीवन में महत्वपूर्ण स्थान है, अतः उसके इतिहास और वर्तमान के बारे में जानना आवश्यक है। ठीक है, तो ये था बच्चों यहाँ पर इस पाठ का सारांश, अक्षरों का महत्व पाठ का। ठीक है, तो इसे आप अपनी नोटबुक में नोट करें, अच्छे से समझें बच्चों, और पाठ को भी ज़रूर से ज़रूर पढ़ें। इसके बाद आइए हम आपको बताते हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। और सबसे पहले आप ध्यान दें अभ्यास प्रश्न उत्तर। पहला प्रश्न ही आपका, पाठ में ऐसा क्यों कहा गया है कि अक्षरों के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई? आपने देखा होगा ना प्रश्न इसी प्रकार से पूछा हुआ है। तो उत्तर में आप लिखेंगे, अक्षरों के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई क्योंकि आदमी की अक्षरों की खोज से हम इतिहास को जान पाए। क्या समझे आप? अक्षरों के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई क्योंकि अक्षरों की खोज से हम इतिहास को जान पाए। ठीक है, इससे पहले मानव सभ्यता लिखित इतिहास प्राप्त नहीं होता। अक्षरों की खोज के बाद ही मनुष्य अपने विचारों को लिखकर रखने लगा। इस प्रकार एक पीढ़ी के ज्ञान का इस्तेमाल दूसरी पीढ़ी करने लगी। अक्षरों की खोज मनुष्य को प्रगति के पथ पर ले गई। आप कल्पना कर सकते हैं बच्चों, यदि अक्षर नहीं होते तो हम अपने पुराने इतिहास को कैसे जान पाते, ठीक है ना। इसके बाद आइए जान लेते हैं यहाँ पर दूसरा प्रश्न और उसका उत्तर। अक्षरों की खोज का सिलसिला कब और कैसे शुरू हुआ, पाठ पढ़कर उत्तर लिखो। तो आपने पाठ पढ़ लिया होगा बच्चों, उत्तर आप लिखेंगे। प्रागैतिहासिक मानव ने सबसे पहले चित्रों के जरिए अपने भावों को व्यक्त किया, जैसे पशुओं, पक्षियों, आदमियों आदि के चित्र।
इन चित्र संकेतों के बाद भाव संकेत अस्तित्व में आए, जैसे एक छोटे वृत्त के चहुं ओर या चहुं दिशाओं में किरणों की द्योतक रेखाएँ खींचने पर वह सूर्य का चित्र बन जाता था। बाद में यही चित्र ताप या धूप का द्योतक बन गया। इस तरह भाव संकेत अस्तित्व में आए, तब जाकर काफ़ी बाद में आदमी ने अक्षरों की खोज की। तो आप समझ गए होंगे ना, सबसे पहले पहले किसका चित्र बनाया? सूर्य का। एक गोल बनाया और उसके चारों ओर जो है किरणों की द्योतक रेखाएँ खींची और इस प्रकार चित्र बन गया था। और इसी प्रकार अन्य चीज़ों के चित्र बनाए, धीरे धीरे करके इन्हें जो है अक्षरों की खोज की। आगे तीसरा प्रश्न है बच्चों, अक्षरों के ज्ञान से पूर्व मनुष्य अपनी बात को दूर दराज के इलाकों तक पहुँचाने के लिए किन किन माध्यमों का सहारा लेता था? तो उत्तर में लिखेंगे, अक्षरों के ज्ञान से पूर्व मनुष्य अपनी बात को दूर दराज के इलाकों तक पहुँचाने के लिए पशुओं, पक्षियों, आदमियों आदि के चित्र बनाकर भाव संकेत का सहारा लेता था। इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं। तीसरा प्रश्न है बच्चों। चौथा प्रश्न है, अक्षरों के महत्व की तरह ध्वनि के महत्व के बारे में जितना जानते हो उसे लिखो। उत्तर लिख लेंगे आप। भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि है। ध्वनियों की संगठित इकाई से अक्षर बनते हैं। अक्षरों द्वारा लिखकर अपने भाव व्यक्त किए जाते हैं और ध्वनियाँ और ध्वनियों द्वारा बोलकर। अक्षरों के बिना लिखा नहीं जा सकता और ध्वनियों के बिना बोलने की कल्पना नहीं की जा सकती। अपनी भाषा की सार्थक ध्वनियों के उच्चारण द्वारा ही हम अपना भाव व्यक्त करते हैं, इसलिए अक्षर के समान ध्वनि भी महत्वपूर्ण है। आज के समय अक्षरों के बिना भाषा की कल्पना करना असंभव है, क्योंकि भाषा और अक्षर एक दूसरे के पूरक हैं। यदि मौखिक भाषा को लिखित रूप प्रदान किया जाए तो ही वह स्थायी होगी, अन्यथा नहीं। तो समझ गए ना आप किस प्रकार से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं यहाँ पर। चौथा प्रश्न है ये, और इसका उत्तर आप यहाँ से देख के लिखें बच्चों, उसे अच्छे से याद भी करें। आगे पूछा यहाँ पर पांचवा प्रश्न है, पुराने जमाने में लोग यह क्यों सोचते थे कि अक्षर और भाषा की खोज ईश्वर ने की थी? अनुमान लगाओ और बताओ। तो आप क्या करेंगे यहाँ पर, आप लिखेंगे इस प्रकार से लिखें, पुराने जमाने में लोग यह सोचते थे कि अक्षर और भाषा की खोज ईश्वर ने की थी, क्योंकि उनके पास उसका इतिहास नहीं था। वे सोचते थे कि ईश्वर सर्वशक्तिमान है, जो कुछ भी कर सकता है, इसलिए इस धरती की प्रत्येक वस्तु उसी ने बनाई है। लोग जिस वस्तु के विषय में जानते नहीं थे उसे ईश्वर की देन मान लेते थे। यही कारण था कि अक्षरों की खोज भी लोग ईश्वर की देन मानते थे। आगे है बच्चों छठा प्रश्न, कल्पना करो कि यदि हमें अक्षरों का ज्ञान न होता तो क्या होता, और लिखना है आपको।
उत्तर में लिखेंगे, यदि हमें अक्षरों का ज्ञान न होता तो निम्नलिखित बातें होती। नंबर एक, हम अपने इतिहास को नहीं जान पाते। नंबर दो, हम पुरानी पीढ़ी के ज्ञान से कुछ सीख नहीं पाते। और नंबर तीसरा, हमारा विकास तेजी से नहीं होता। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अपने इस छठे प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं बच्चों। आगे बात करते हैं, सातवां प्रश्न आएगा यहाँ पर, भाषा की बात में है। और भाषा की बात में सातवां प्रश्न, अनादिकाल में रेखांकित शब्द का अर्थ है जिसकी कोई शुरुआत या ना हो। नीचे दिए गए शब्द भी मूल शब्द के शुरू में कुछ जोड़ने से बने हैं, इसे उपसर्ग कहते हैं। इन उपसर्गों को अलग करके लिखो और मूल शब्दों को लिखकर उनका अर्थ समझो। यहाँ पर आप देख रहे हैं कुछ शब्द हैं, असफल, अदृश्य, अनुचित, अनावश्यक और आगे क्या है, अपरिचित और अनिच्छा। देखिए आपने शब्द, इनमें जो है उपसर्ग है, इन्हें आपने अलग करना है। अब बताओ कि ये उपसर्ग जिन शब्दों के साथ जुड़ रहे हैं, क्या उनमें कोई अंतर है? तो उत्तर क्या लिखेंगे आप, इस प्रकार से लिखेंगे, उपसर्ग युक्त शब्द असफल और मूल शब्द क्या है इसमें, सफल। क्या है मूल शब्द, सफल। अदृश्य में दृश्य जो है मूल शब्द है और अ क्या है, उपसर्ग है। यहाँ पर भी अ उपसर्ग है, ध्यान रखेंगे। अनुचित में अ उपसर्ग है बच्चों और मूल शब्द क्या है, उचित। ठीक है, अनावश्यक में क्या है, अन उपसर्ग होगा। क्या होगा उपसर्ग, अन, अन उपसर्ग होगा और आवश्यक जो है मूल शब्द है। अपरिचित में अ उपसर्ग है और परिचित मूल शब्द। अनिच्छा में अ और न, अन, अन क्या है, अन उपसर्ग है और इच्छा जो है मूल शब्द है। तो आप समझ गए ना, उत्तर आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। और ध्यान रहे बच्चों, उपसर्ग जुड़ने से अर्थ में यह अंतर आ रहा है कि कोई उनका, कि उनका अर्थ मूल शब्द से विपरीत हो गया है। मूल शब्द से विपरीत हो रहा है ना, आप देख सकते हैं यहाँ पे उचित क्या होता है, उचित होता है, अनुचित जो उचित ना हो, आवश्यक जो आवश्यक हो और अनावश्यक जो आवश्यक ना हो। इच्छा, इच्छा तो जैसे आप जानते ही हैं, और अनिच्छा जो इच्छा ना हो। अपरिचित कौन होता है, जिसे आप जानते हैं, अपरिचित मतलब जिसे आप नहीं जानते। तो यहाँ पर मूल शब्द का अर्थ अलग हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो आप समझ गए होंगे। और ख वाला यहाँ पर उपयुक्त शब्दों से वाक्य बनाओ और समझो कि ये संज्ञा है या विशेषण। वैसे तो संज्ञाएं संख्याएं संज्ञा होती हैं, पर कभी-कभी ये विशेषण का काम करती हैं। नीचे लिखे वाक्य में हमारी धरती लगभग पाँच अरब साल पुरानी है, कोई दस हजार साल पहले आदमी ने गांव को बसाना शुरू किया। तो इन वाक्यों में आप देख सकते हैं बच्चों, अंश साल संज्ञा के बारे में विशेष जानकारी दे रहे हैं, इसलिए संख्यावाचक विशेषण है। कौन कौन है संख्यावाचक विशेषण, आप फिर से ध्यान देंगे, पाँच और यहाँ पर जो है दस, ये क्या है संख्यावाचक विशेषण यहाँ पर, क्योंकि वो जानकारी दे रहे हैं। संख्यावाचक विशेषण का इस्तेमाल उन्हीं चीज़ों के लिए होता है जिन्हें गिना जा सकता है, जैसे चार संतरे, पांच बच्चे, तीन शहर आदि। <coughs> पर यदि किसी चीज़ को गिना नहीं जा सकता तो उसके साथ संख्या वाले शब्दों के अलावा मापतौल आदि के शब्दों का इस्तेमाल भी किया जाता है। जैसे आप देख सकते हैं बच्चों, तीन जग पानी, एक किलो जीरा। तो यहाँ पर क्या समझे आप, कितना? तीन जग पानी यानी कि तीन, और यहाँ पर एक, ठीक है, एक किलो जीरा। तो यहाँ क्या करेंगे आप, रेखांकित हिस्से परिमाणवाचक विशेषण है क्योंकि इनका संबंध मापतौल से है। नापतौल बता रहे हैं ना, ये मापतौल यहाँ पर जो है एक किलो है। अब नीचे लिखे हुए को पढ़ो, खाली स्थानों में बॉक्स में दिए गए मापतौल के उचित शब्द छांट कर लिखो। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, प्याली, कटोरी, एकड़, मीटर और लीटर, किलो, ट्रक, चम्मच आदि। तो यहाँ पर क्या करेंगे आप, यहाँ पर आपके लिए खाली स्थान दे रखा है। नंबर एक, तीन खीर, दो जमीन, छः कपड़ा, एक रेत और यहाँ पर जो है पाँच, और यहाँ पर बाजरा, और सातवां देख सकते हैं आप यहाँ पर एक दूध, तीन तेल। तो यहाँ पर उत्तर में क्या करेंगे आप, उत्तर आप इस प्रकार से लिखेंगे यहाँ पर तीन कटोरी खीर, यानी कि बीच में आपने क्या लिखना है, कटोरी। दो लिखा था, जमीन लिखी थी, बीच में भरेंगे आप एकड़, छः लिखा था, बीच में लिखेंगे मीटर और कपड़ा हो जाएगा, और यहाँ पर जो है एक ट्रक लिख देंगे, फिर रेत हो जाएगा। इसी प्रकार से दो प्याला, यहाँ पर लिखेंगे आप कॉफ़ी, पाँच किलो बाजरा, एक लीटर दूध और तीन लीटर तेल, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर यहाँ पर लिख सकते हैं, खै प्रश्न का उत्तर। इसके साथ ही बच्चों इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर समाप्त होते हैं। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आए होंगे। इसी प्रकार आप लगातार हमारे साथ देखते रहें कक्षा छः हिंदी बसंत के सारे पाठों के प्रश्न उत्तर। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट जाकर चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें, बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको आने वाली प्रत्येक पाठ की वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए बच्चों। और जानते रहे अपने सारे प्रश्नों के उत्तर हमारे साथ। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।